हलो फ्रेंड्स वेल्कॉम टो माई योटूब चैनल आज हम बात करते हैं नेक्स्ट कोश्चन नमबर सिक्स की एक्सस बन पॉइंट फोड जल रही है मैंने पिछले लेक्षर च्रकेंधर कोश्चन नमबर सिक्स कोश्चन की तो अपने सेट दिया हो है और तो A और B का क्या निकालना है intersection तो A और B के intersection में क्या आजेंगे जो element A और B दुनों में जो common element रहेंगे intersection में आजेंगे तो जब इसका solution करता हूं मैं यहीं कर लेता हूं क्या है intersection Bге तो A intersection B देखते हैं A और B के अंदर क्या कौन से एलमेंट है जो common है एक तो 7 common है एक 9 common है 11 common है तो इसका मतलब इसके जो intersection के अंदर आजएगा 7 9 11 यह जो यह जो तीन element है वो a में भी है और b में भी है next question देखते है second इसका second में क्या करना है अपने को intersection c निकालना है अब वह element लिखने है जो b और c में एक को लो तो इसके अंदर second में क्या है बी इंटर सेक्षंट सी तो बी और सी का intersection intersection का मतलब होता है common element का Set तो देखो इसके अंदर कौन कौन से element है तो 11 है एक 13 है तो इसके अंदर 11 11 & 13 जो हैं दोनों में क्या है common element फिसके इंदर का आजेगा 11 & 13 तो यह कि मेरो पास क्या आ Gp C 3 पार देखो इसका देखो इसने क्या करना है अपने को तीसरे में क्या करना है A MPD रहको का मतलब यह कि अपने को वह element लिखने है जो A में GdC में और D मतलब ऐसे element जो तीनों में क्या हो common हो जो तीसरा part है उसके अंदर क्या निकालना है A intersection C intersection D तो देखते हैं कौन कौन से element है देखो A के अंदर 3 है C में 3 नहीं है तो ये common है सकता 5 5 में नहीं है 7 7 भी नहीं है 9 9 20 में नहीं है तो देखते हैं 11 11 11 C में भी है और 11 जो है कोन वह हयां नहीं है जो ती देनों से नहीं है चया को सब्सक्राइब तोacağım कुछ से इंटरसेक्शन सब्सक्राइब टीम्त और सी मीटDeskkt सि uns कोई अलमें एक तो इसका जो कोई में कोई नहीं हैे तो इसके अदर कोई भी इंप्टी रहा जेगा उसको किस से देनोट करते हैं नेक्स देख तो 6 में 6 में अपने क्या करना है 6 में अपने को इंटर्सेक्शन तो निकालना है लेकिन किसके बीच में A के और B union C का इंटर्सेक्शन निकालना है तो सबसे पहले मैं क्या निकालता हूं B union C तो B और C की union और union में काते हैं सारे के सारे element आ जाते हैं जो A को भी belong करें C को भी belong करें और इन दोनों को belong करें मतलब तो B के सारे के सारे element आ जाएंगे इसमें और C के भी सारे के सारे element C में क्या है 11 और 13 11 13 देखो already इसमें आ गया है तो क्या बचा 15 तो अपने क्या करना है A के B के और C के दोनों के दोनों सारे के सारे element लिखे देने हैं और जो element repeat होएंगे उनको एक बार ही इसमें लिखना है तो ये मेरे पास आ गया B union C अब क्या करना है इसका A के साथ intersection लिखालना है A intersection B union C तो देखो क्या करेंगे इसके अंदर आप वो element लिखे देंगे जो A में और B union C में common है तो देखो A और B union C में एक 7 common है एक 9 common है और एक 11 तो ये क्याएगा 7, 9 and 11 तो ये मेरे पास क्या आगया answer आगया जो next question है इसका सेमत पार्ट वो आप खुद try करना same ही है इसी type से और जो eighth है वो भी इसी type से है ninth मैं करवा देता हूँ ninth में देखो क्या ninth में क्या करना है अपने को सबसे पहले सबसे पहले मेरे को निकालना है A intersection B A intersection B का intersection किसके साथ निकालना है B union C के साथ देखो B Union C मैंने अभी निकालना है तो B Union C मेरे पास क्या आएगा B Union C आएगा मेरे पास 7, 9, 11, 13 and 15 तो ये मेरे पास B Union C आया था ठीक है जी अब मेरे को B Union C आगया अब मेरे को चीए A intersection B A और B का intersection तो देख लेते हैं A और B में कौन कौन से common है A ये रहा, B ये रहा A और B में 7, 9, 11 कौन है तो ये क्या आजेगा मेरे पास A intersection B आजेगा क्या आया 7, 9 and 11 अब क्या करना था A intersection B का A intersection B का मेरे को intersection निकालना था किसके साथ B Union C के साथ तो देखो B Union C ये सेट रहा A intersection B ये रहा तो इन दोनों का intersection निकालना है तो अब देख लेते हैं कि इन दोनों में common element कौन कौन से है तो इन दोनों में एक 7 common है एक 9 common है और एक 11 common है तो ये क्या आगया मेरे पास answer आगया ओके फ्रेंट्स जो इसका 10th part है वो same है similarly आप इसी टाइप सेट को क्या करोगे ट्राइ करोगे next question देखते है question number 7 7th question में है अपने पास एक set A दिया हुआ है देखो एक set builder form में दिया है set A क्या दिया हुआ है मैं यहां लिख लेता हूँ set A वैसे लिखा हुआ है इसने क्या दिया हुआ अपने को एकस टाइप के element है इसमें जो एकस है ना वो इस इवन नैचुरल नंबर और वो क्या है इवन नैचुरल नंबर है ठीक है जी और एक set C दिया हुआ है उसके अंदर क्या है X और X जो वो इस ओड नैचुरल नंबर उसमें X क्या है old natural number है और जो D अपने को set दिया हुआ है उसके अंदर क्या है X चाहिप के element है और जो X होगा वो is a prime number वो क्या होगा यह अपने को 4 यहाँ set builder form के अंदर set दिये हुआ है set builder क्या होता है मैंने मेरे first lecture में बताया हुए है आपको उसका link जो है मैं description में दे दूँआ next देखो इसने क्या पुच्छा first जो है इसने पुच्छा कि बताओ A intersection B क्या होगा अब देखो यहाँ अपने को common sense लगाना है क्या पुच्छा है A intersection B और आपको पता है A intersection B में क्या आता है जो चीज दोनों में common A जो set है वो सारे के सारे natural number का है B जो set है वो सारे के सारे even natural number का है अपने को पता है कि natural number में even number और order number सारे के सारे आ जाते है तो मैं कहा सकता हूँ कि यह जो A होगा उसके अंदर सारे के सारे even natural number आ जेंगे तो इन दोनों में common क्या हुआ B common हुआ मतलब A intersection B अपने पास क्या आएगा B ही आएगा क्योंकि natural number में even number भी होते है odd number भी होते है और intersection में दोनों चीज़ common आती है तो इसमें even number भी है इसमें सारे कसारे even number है तो दोनों में common क्या हुआ दोनों में common हुआ even natural number तो इसका intersection क्या है मेरे पास भी आया next देखो मैं यहीं लिख दूँआ क्या करना है A intersection C निकालना है A intersection C तो A कहा है natural number का set C कहा है old natural number का set अब natural number में क्या होता है even और old दोनों होते हैं तो मैं कहा सकता हूँ कि A intersection C में क्या चीज़ common होगी C common होगी next देखते है A intersection C में क्या चीज़ common होगी C common होगी next देखो A intersection D A तो natural number का set है D लेकिन D जो है प्राइम number का set है अब देखो इसके अदर कौन कौन से element आएगे A intersection क्या निकालना है D अब आपको पता है कि D में जो प्राइम number होते हैं जितने भी वह सारे के सारे क्या होते हैं natural number होते हैं तो A के अंदर D आ जाएगा तो मैं कहा सकता हूँ कि इन दोनों में जो common होगा वो क्या होगा D होगा क्योंकि A जो set होएगा उसके अंदर भी D आएगा और D के अंदर तो D है तो इन दोनों में क्या चीज़ common होगी D होगी नेक्स देखो B intersection C B क्या दिया होए Even natural number का set है और C का है Old natural number का set अब देखो Even natural में कभी old number नहीं आ सकता नहीं old number में कभी even number आ सकता तो B तो even number का है और C old number का है तो इन दोनों में कोई चीज़ common नहीं होगी तो इसका मतलब इन दोनों का intersection जो कह रहेगा empty रहेगा Next अगर मैं B intersection D की बात करूँ तो B जो है Even natural number है और D जो है Prime number और even prime number सिर्फ एक होता है वो क्या होता है 2 तो जो 2 है वो set B में भी आएगा और set D में भी आएगा तो इसका मतलब इन दोनों का common element की आया मेरे पास 2 आया क्योंकि even अगर मैं even natural number की बात करूँ तो 2 even natural number है और prime number भी है बाकि जो D है उसके अंदर और कोई prime number जो आएगा वो even नहीं होगा बाकि सारे के सारे क्या होंगे odd होंगे तो इसका मतलब B और D में common क्या है 2 है next देखो C C में क्या है odd natural number का है D में क्या है prime number अब आपको पता है कि C intersection D में क्या हैंगे C के अंदर सारे के सारे odd natural number आजेंगे लेकिन सिरफ 2 नहीं आएगा तो मैं क्या कर सचता हूँ इसको 2 को छोड़के बारे के बाकी के बाकी इसके अंदर के आजेंगे आजेंगे तो इसका question जो है आप खुद try करना अगर आपको ना है तो मेरे को comment करके बता देना मैं आपको उसका answer बता दूगा ok friends next question देखते है 8th 8th में क्या करना है अपने को which of the following pair sets are disjoint अपने को यह बताने कि यह जो sets दी हों है इने में से कौन सा pair जो है वो disjoint set है तो disjoint set क्या होता है पहले भी बताये था disjoint set कौन सा होता है disjoint set वो होते है जिनका intersection क्या हो जैसे एक set A है और एक set B है अगर इन दोनों का intersection क्या आजे empty आजे तो मैं कह सकता हूँ कि वो क्या है disjoint set है अगर इनका intersection empty ना है तो वो disjoint set नहीं है मतलब A और B में अगर कोई भी element जो है वो common नहीं है तो वो क्या होगे disjoint set होंगे तो देखते हैं first part इसमें क्या है first part में अपने को एक set दिया हुआ है मैं उसको नाम दे रहे लता हूँ A माल लता हूँ क्या set दिया हुआ है 1, 2, 3, and 4 एक set B दिया हुआ है क्या उसमें X type के है और X के natural number है और X की जो value है वो greater than equal to 4 है और less than equal to 6 है तो इसके अंदर कौन कौन से element आएंगे B के अंदर 4 आ गया जी 5 आ गया और एक 6 आ गया ये तीन ही element आ सकते हैं क्योंकि natural number कह रहा है कि X natural number है 4 के equal है 4 से बढ़ा है और 6 से छोटा और 6 के equal है तो ये तीन number इसमें आ गए अब देखते हैं इनका intersection क्या होगा A intersection B क्या होगा A के intersection B में 4 जो है वो A में भी है और B में भी है इसके रहावा कोई और element जो दोनों का common नहीं है तो इसके अंदर क्या जेगा 4 तो देखो मैंने बोला था कि disjoint set वो होते हैं जिनका intersection क्या हो empty हो मतलब कोई common element नहीं होना चीए लेकिन इसके अंदर क्या है 4 common है तो मैं कह सकता हूँ कि जो set A and B होगा वो disjoint set नहीं होगा तो मैं लिख दूँगा कि hands A and B are not disjoint sets ठीक है क्योंकि A intersection B is not equal to 5 तो A और B disjoint set नहीं है second part देखो इसके अंदर second part क्या कहता है यह एक set A, E, I, O, U दिया हो है एक set दिया है C, D, E, F देख लेते हैं दोनों में common है कुछ E common है दोनों में तो यह disjoint set नहीं हो सकता क्योंकि दोनों का intersection क्या है उसमें set E आएगा तो disjoint वो होते है जोनों का common element यह देखते हैं यह कहा X is even integer ठीक है जी यहां यह set है X is odd integer आप आपको पता है कि even में कभी odd नहीं आता और odd में कभी even नहीं आ सकता तो इन दोनों में कोई भी element common नहीं होगा तो यह जो दोनों set बनेंगे वो क्या मनेंगे disjoint set बनेंगे तो जो 3 अपना जो answer है जो 3 part है उसके अंदर यह दोनों set दियो है वो क्या है disjoint set है 9th question देखते हैं आगे 9th में अपने क्या करना है difference निकालना है A set A, B, C, D यह 4 set दियो है अपने क्या करना है A minus B निकालना है A minus C सारे के सारे question एक type के ही है कोई जो question जो ऐसा नहीं है कि अलग होगा same के same type के है सारे के सारे एक ही type से वहेंगे तो मैं यहां आपको एक या दो question करवाऊंगा बाकि आप खुद try करना अगर आपको ना आए तो आप मेरा description जो में है जो WhatsApp नंबर भी है उस पे आप message कर सकते हो मैं आपको उसका answer प्रोवाइड करूँगा ठीक है friends next देखो क्या करना है अपने को a minus b निकालना है first part में तो देखो a minus b मैंने बोला था कि a minus b के अंदर मैंने देखो यह सारी की सारी definition जो है पिछले अपने लेक्सिस में बताई हुई है ठीक है उसका जो link है वो description में मिल जाएगा आपको तो minus कैसे करते हैं देखो a में से क्या minus कर रहे है b जब दो set का क्या करते हैं difference करते हैं तो देखो depend करता है कि a में से minus हो रहा है या b में से अब a में से कुछ ने कुछ minus हो रहा है तो क्या करेंगे a और b के अंदर जो element common होएंगे वो किस में से delete कर देंगे अप set a में से उसको क्या कर देंगे delete बरतेंगे उसके इलावा जो element बच जाएंगे उस set a के तो वो क्या जाएंगे a minus b तो देखते हैं कैसे करना है set a दिया भाए ये रहा set b दिया भाए ये रहा तो सबसे पहले ये देखता हूँ कि इन दोनों में common element कौन-कौन से है ठीक है जी देखा मैंने इसमें 3 इसमें नहीं है 6 नहीं है 9 नहीं है लेकिन 12 जो है element आते हैं वो A के ही आते हैं B के नहीं आते हैं तो A में से क्या करेंगे बी के element माइनस करेंगे और माइनस वह करेंगे जो कॉम बनो तो देखते हैं 3 3 इसमें नहीं है तो इसका मतलब A माइनस B में 3 आएगा 6 9 और 12 12 इसमें भी है 12 इसमें भी है तो इसका मतलब A यह मेरे पास ए मैनस बी आ गया सिंपल सा है ए में से क्या करना है बी ए और बी के common element डिलीट कर देना जो बखी बच गया वह मैनस बी आ जएगा और याद रहा है सिर्फ ए में से देखो ए में से माइनस करें बी से अपने को मतलब नहीं है नेक्स करें देखता हूं जैसे इसमें नहीं है 6 6 है इसमें तो इसका मतलब ए माइनस में सिर्फ 3 आएगा 6 नहीं आ सकता 9 9 भी इसमें नहीं है 12 12 है 12 भी नहीं आएगा 15 15 भी नहीं है जिसम करने हैं ए 9 डीम अगी इक करना गूशन कोश्रावा है निकाल सबसे पहले निकालना है x-y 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 निकाल लेते हैं देखते हैं इन दोनों में common क्या है इन दोनों में b common है जी d common है तो x में से –y कर रहे हैं तो मैं क्या करूँगा b और d x में से delete कर दूँगा और जो x में बच्चा a और c वो क्या गया x- y next y- x करने तो अब देखो Y में से डिलीट करना है common element तो B और D जो था वो किसमे common था X में भी था Y में थे अब Y में से माइनस कर रहे हैं तो Y में से डिलीट कर देंगे तो बच्चा कैस में एक F बच गया एक G बच गया यह क्या आगया Y माइनस में X और next क्या निकालना है A X intersection Y मतलब X और Y के अंदर common element वो क्या थे वो थे B और D यह मेरे पास क्या आगे answer आगया 11th question देखो आगे next यह कहता है भी R is the set of real number R जो है वो क्या है set of real number है ठीक जी क्यों is set of rational number क्यों जो है वो set of rational number है then what is R minus Q तो R minus Q क्या होगा देखो जो real number जो होते है ना real number जो होते है वो क्या होते हैं जिसके अंदर सारे के सारे rational number पलस में E rational number दोनों को मिला के क्या बनता है real number बनता है मतल्र रैशनल नंबर और E rational number जितने भी rational number है और जितने भी E rational number है अगर दोनों को मिला दूँ तो अपने पास क्या मन जाता है real number बन जाता है करना क्या है अपने को R में से क्योą minus करना है मैंने वहाला था कि जो minus करते हैं तो जो चीछ दोनों में common होती है वो क्या जाती है डिलीट हो जाती है किस में से अब आर में से माइनस कर रहे हैं तो आर में से अब रियल लंबर क्या होता है रियल लंबर क्या होता है रैशनल लंबर और इरैशनल लंबर का कंबिनेशन होता है तो इन दोनों में क्या है रैशनल लंबर तो real number के अंदर rational number भी आजते हैं э rational number भी आजते हैं तो real में से अगर मैं rational number minus कर दूँ topics तो पैछे बच्चे क्या e rational number लुक्त R- क्या होगा set of rational number तो R- क्या हुआएगा वो e rational number का set आजएगा क्योंकि आपको पता है real number में मैं बता है कि ऐसे सारे के सारे मारा इश्डा इस्मेस से क्या कर दूंगा है इस्में से क्या करता एगा अपने इसके अंदर और फोल्स. poz तो देखते हैं true और false क्या है इसमें ये कहता है ये एक set ये दिया हुआ है एक set ये दिया हुआ है और disjoint set ये कहता है कि ये जो set है वो कहा है disjoint set है तो आपको पता है कि इन दोनों में कुछ भी common है नहीं होना चाहिए अब इन देखते हैं इसके अंदर कुछ common है क्या नहीं इस इसमें और इसमें देखते हैं इसमें देखो 3 और इसमें भी 3 तो इतने दोनों के बीच में common element क्या है 3 तो मैं कहा सकता हूं कि यह जो set बनेगा वो disjoint set नहीं होगा तो यह statement है वो क्या है अपने पास false है क्योंकि इनका इंट्रसेक्शन है वो not equal to empty है next देखते हैं यह इसमें भी और इसमें भी है तो इन दोनों का जो intersection है वो भी not equal to empty है देखो मैं ए मानता हूं set इसको भी इन दोनों का जो intersection है वो not empty यह भी false हो गया आपने पास ठीक है जी next देखते हैं यह set है या नहीं तो देखते हैं next यह देखते हैं तो यह भी क्या होगा अपने पास true होगा तो यह अपने पास क्या होगी exercise जो है नेक्स्ट वीडियो में next exercise करेंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे को कमेंट करके बताएं और किसी ने अगर मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल subscribe कर ले थैंक यू